फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में है। मैं आपको बताऊंगा कि भारत के उपराष्ट्रपति के पास क्या-क्या मतलब क्या-क्या प्रोसेस होती है। भारत के राष्ट्रपति की, उपराष्ट्रपति के बारे में बताऊंगा। इससे पहले मैंने भारत के राष्ट्रपति के बारे में सब कुछ बता दिया है आपको। अगर आपने वो वीडियो ध्यान से नहीं देखी है तो अभी मेरी प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में आज हम इस वीडियो में बताएंगे। बिल्कुल पंद्रह क्वेश्चन है, आप इन्हें ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा, आपको बहुत जल्दी याद हो जाएंगे। भारत के उपराष्ट्रपति के बाद में बारे में बात करते हैं। पहला क्वेश्चन आता है कि भारत के उपराष्ट्रपति की तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति के साथ की जा सकती है। मतलब जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं इनकी तुलना किस देश के उपराष्ट्रपति के साथ की जाती है, तो अमेरिका के उपराष्ट्रपति के साथ हमारे भारत देश के उपराष्ट्रपति की तुलना की जा सकती है। उसके बाद नंबर दो क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा? तो फ्रेंड्स, भारत का तिरसठवां जो अनुच्छेद है ये कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। और फ्रेंड्स, यही पे क्वेश्चन आ जाता है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये कहेगा कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तो ये अनुच्छेद बावनवा कहता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है थर्ड नंबर कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। मतलब इनमें से आपको ये चार ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, इसमें से आपको जो डी लाल वाला मतलब आंसर दिखाई दे रहा है अनुच्छेद इकसठ उपराष्ट्रपति का कार्यकाल, तो ये सुमेलित नहीं है। और उसके बाद और सब सम्मिलित हैं, जैसे अनुच्छेद छियासठ उपराष्ट्रपति का चुनाव से संबंधित है, अनुच्छेद उनहत्तर उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ ग्रहण करने से संबंधित है, अनुच्छेद चौंसठ उपराष्ट्रपति राज्य परिषद के पदेन अध्यक्ष होंगे, इससे संबंधित है। और गलत कौन सा सुमेलित जो नहीं है ये अनुच्छेद इकसठ है उपराष्ट्रपति का कार्यकाल। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर चार, निम्न में निम्न में से कौन अपने पद पर रहते हुए उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है? तो फ्रेंड्स, अपने पद पर लड़ मतलब अपने पद पर रहते हुए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्य का राज्यपाल, ये सभी लोग उपराष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं। मतलब इन्हें कोई बाउंडेशन नहीं है कि अगर ये उपराष्ट्रपति हैं तो राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकते या राष्ट्रपति हैं तो उपराष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकते। वैसे भी फ्रेंड्स, आप जानते होंगे कि मतलब जो उपराष्ट्रपति है वो तो राष्ट्रपति बनना चाहेगा, लेकिन जो राष्ट्रपति है वो उपराष्ट्रपति बनना नहीं चाहेगा। आप इस बात से भी समझ लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर पाँच, एक उम्मीदवार को उपराष्ट्रपति बनने के लिए कौन सी शर्तें पूरी करनी चाहिए? फ्रेंड्स, ये मतलब एक उम्मीदवार को उपराष्ट्रपति बनने के लिए कौन सी शर्तें पूरी करनी चाहिए? तो नंबर एक, लाभ के पद पर ना हो। ये फ्रेंड्स, ये बातें तो बिल्कुल बहुत मतलब छोटी सी बात है कि यह तो आपको पता ही होगा कि भाई लाभ के पद पर ना हो, मतलब ये उसकी योग्यता होती है कि लाभ के पद पर ना हो और पागल या दिवालिया ना हो, मतलब इन चीज़ों से। तो फिर इसमें ऑप्शन जो है ऑप्शन के हिसाब से देख लेते हैं। नंबर एक है लाभ के पद पर ना हो और संसद के किसी भी सदन का सदस्य ना हो।
ये तो दोनों बात एक ही हो गई, तो केवल ए और बी ऑप्शन ये ठीक हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है नंबर छः, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है तो संसद के दोनों सदनों द्वारा भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है नंबर सात, उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो ये समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय पद्धति अपनाई जाती है। उसका नंबर आठ क्वेश्चन आता है, उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितने वर्ष की होती है? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, इनके सबकी कार्यकाल की जो अवधि है ये पाँच वर्ष ही होती है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। कि फ्रेंड्स अभी आप देख रहे होंगे मेरे सब्सक्राइबर्स जो हैं वो अभी थोड़े कम हैं, तो आप उसको मतलब वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यदि चैनल पर नए हैं ऑलरेडी, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जो मेरा आप सपोर्ट कर रहे हैं इसके लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर नौ, उपराष्ट्रपति को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को और राज्यपाल इन दोनों को शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं। और राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो फ्रेंड्स राष्ट्रपति को शपथ जो मतलब उच्च न्यायालय होता है, हाई कोर्ट, हाई कोर्ट में संसद मतलब हाई कोर्ट संसद मिलकर ये लोग हाई कोर्ट और हाई कोर्ट मतलब हाई कोर्ट का जो वकील होता है वो मिलकर इनको राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है और प्रधानमंत्री को शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं और राज्यपाल को भी शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं और उपराष्ट्रपति को भी शपथ राष्ट्रपति ही दिलाते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर दस, उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति जो है वो अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपता है। उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपता है और जो राष्ट्रपति है वो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपता है। और इसी तरह आता है प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो ये प्रधानमंत्री अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपते हैं और मुख्यमंत्री अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो मुख्यमंत्री जो होते हैं वो अपना त्यागपत्र राज्यपाल को सौंपते हैं। अगले उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर ग्यारह, उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी विवाद कौन जांचता है? तो फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित सभी विवाद उच्चतम न्यायालय मतलब हाई कोर्ट जांचता है। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारा आता है नंबर बारह, उपराष्ट्रपति मतलब भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये राज्यसभा के द्वारा लगाया जा सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है नंबर तेरह, उपराष्ट्रपति को पद से हटाया जा सकता है। मतलब क्वेश्चन नंबर तेरह है कि उपराष्ट्रपति को पद से कैसे हटाया जा सकता है? तो फ्रेंड्स ये बी ऑप्शन सही है, राज्यसभा द्वारा विकल्प मतलब राज्यसभा द्वारा संकल्प पारित कर पूर्ण बहुमत द्वारा हटाया जा सकता है, लेकिन लोकसभा की सहमति आवश्यक है। मतलब लोकसभा की भी सहमति आवश्यक है इसको उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है नंबर चौदह, भारत का उपराष्ट्रपति किसके पदेन सभापति होता है? भारत का उपराष्ट्रपति किसके पदेन सभापति होता है? तो ये फ्रेंड्स राज्यसभा के प्रति सभा मतलब राष्ट्रपति राष्ट्र मतलब क्वेश्चन सॉरी फ्रेंड्स ये मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। भारत का जो उपराष्ट्रपति है किसके पदेन सभापति होगा? तो भारत का उपराष्ट्रपति है राज्यसभा के पदेन सभापति होगा। फ्रेंड्स इससे पहले मैं थोड़ा हिचक गया था, मैं इस तरफ देखने लगा था, कुछ कुछ काम आ गया था, इसलिए फ्रेंड्स आप उससे कंफ्यूजन मत होइएगा, सॉरी उसके लिए। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा लास्ट क्वेश्चन है, इस पर भी प्यार बनाए रखिए। ये लास्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन अगर आपको पता हो तो इसका <laughs> मतलब आंसर आप कमेंट में भी दे सकते हैं। पहली बात तो मतलब जब आप बताएंगे मुझे वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है, और ये तो मैं बता ही देता हूँ आपको कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे। तो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्ण थे। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें वीडियो को। Thanks for watching my video, thank you.